लाल करेंगे सब्सक्राइब बट्रिंग को प्रेस कर दो और गंटी बजा के अंदर आ जाओ कि वह वह दो सब्सक्राइब एक शाओंवी डिवाइस यूज करते हैं तो उसमें MIUI 10 यूज करना तो एक ओवेस सी वात है हम सभी MIUI 10 ही यूज कर रहे हैं शाओंवी डिवाइस के अंदर हाला को जो पुराने डिवाइस उनमें अभी तक MIUI 10 का अपडेट नहीं मिला है तो उनको भी बहुत जल्दी MIUI 10 का अपडेट मिल जाएगा और वह भी MIUI 10 का लोग उठा पाएंगे लेकिन दिक्कत क्या आदि है ना उसमें हमें क्या MIUI 10 का अपडेट कर लिया हमने लेकिन उसमें क्या कुछ hidden features आएं क्या कुछ नए features एड़ किये गए और क्या कुछ tips और ट्रिक्स है MIUI 10 के लिए वह हमें पता नहीं होती है लेकिन इस वीडियो कर आगको complete देखते हैं तो आपको बात दिल जाएगा क्या कुछ hidden features है क्या कुछ नए features add किये गए और क्या कुछ आप टिप्स और ट्रिक्स देखने को मिल जाती है लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरे एक सवाल है आपसे कि आपको ज्यादा क्या पसंद आता है मतलब कौन सा ओस ज्यादा पसंद आता है या फिर आपको color ओस ज्यादा पसंद आता है या फिर M.I.U.I ही हमारा पसंद आता है और एक साथ में और लेलते हैं जो क्या आता है उक्सिजन ओस तो इन में से कौन सा पसंद आता है वो मुझे comment box में आप ज़वर से पताईएगा ताकि आपके लिए future में कुछ ना कुछ इंटरस्टिंग कर सको और उपर एक poll दिया है दोस्तों 30 लाइक तो इस वीडियो आगे बढ़ते हैं और देखते क्या कुछ हमें hidden features देखने हूं मिल जाते हैं MIUI 10 के साहर सूल लेट्स बिगें वाल दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं MIUI 10 की उस tips and tricks के उपर हो कुछ hidden features के उपर सबसे पहला जो hidden feature निकल के आता है वो आता है कोई message आता है या फिर WhatsApp के जरी कोई message आ जाता है कोई नो कोई important message पर हमार समने आई जाता है बट अगर हम PUBG के से game कोई खेल रहे होते हैं या फिर PUBG की बात निकला हम कोई important काम कर रहे होते हैं अपने mobile के उपर तो हम नोटरिक्शन देखने का time नहीं मिलता बट वो important होता है तो उसको हम बाद में देखना चाहते हैं बाद में न भूल जाए उसके लिए हम एक timer या फिर बोल सकते हैं कि लगा सकते है timer होता है बाद में आपको नोटरिक्शन हम शो हो जाएगा अप किस तरह से करना है तो आपको करना है swipe left की तरफ आपको करना है नोटरिक्शन को दे एक 15 मिनिट का लगा लीजिए, एक गंटे का लगा लीजिए, 20 मिनिट का कितने भी अपने साथ से लगा सकते हैं, दिन इसको अगर हटाना है, तो आप अपर undo का option मिल जाता है, इसको पर आप टैप कर दीजे, टैप करने बाद वह नोट इक्शन हट जायागा, और अगर आपन अगला feature भी notification bar में ही निकल करता है, तो अगर notification bar को down करते हैं, तो इसके बाद आप यहाँ पर दीख सकते हैं, आप एक settings का icon मिल जाता है, कुछ-कुछ mobile में आप settings का icon मिलता है, बड़ उसको आप चेंज करने का option नहीं मिलता है, यहाँ पर MIUI में इसको customize किया गया है, यहाँ आप search का icon भी लेके आ सकते हैं, इसमें बड़ा ही आसान तरीका है, उसके लिए आप जाना पड़ेगा mobile की settings में, settings में आने बाद आपको जाना पड़ेगा, यहाँ पर notification as status bar के अंदर, तो इसके उपर आप टैप कर दीजिए, then last all एक option आता है, notification shared shortcut का, इसके उपर आप टैप कर दीजिए, tap करने बाद आपको option मिल जाएगा search का और settings का, फिलाल settings का तुम जो लगा हुआ है, अगर आप search का लगाना साथ है, तो search का भी लगा सकते है, तो यहाँ search के उपर tap करता हूँ, then यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर search का option आपको देखने को मिल जाता है, फिलाल मुझे settings का icon अच्छा रखता है, तो मैं settings के उपर आपस tap कर लेता हूँ, आप अपने साब से लगा सकते हैं, अगर आपको search का button लगाना है, search का button होगा क्या है आपको directly, जो me का browser उसमें ले जाएगा, और directly आप सेर्च कर सकते हैं, आपको कोई जडूनने जोरत नहीं अगले फिचर की बड़ा ही इंटरस्टिंग है, जो क्या था है, delete sound का, delete sound का मतलब होता क्या है, उसके लिए पर आपको जाना पड़ेगा settings में, settings के आने बाद आप आप जाए अपनी lock, sorry, sound as vibration के अंदर, sound as vibration में जाते हैं, तो नीचे आपको सबसे last में scroll करते हैं, तो यह जाए है, इसको enable करने से फाइदा क्या होता है, इसको फाइदा simple और सीधा से यह ही है, अगर आप अपनी mobile गेलेरे में जाते हैं, गेलेरे में जाके कोई photo delete करते हैं, मैंने select करके रखी, यहाँ पर, अगर मैं delete के बटन के उपर tap करता हूं, तो अभी delete के बटन के उपर tap करत लीजिएगा, अगर आपने हलगा साउंड आया नहीं आया मुझे पता नहीं माइक में, बट एक sound निकल के आ जाता है, अलग ही हमारे mobile के look देखने को मिल जाता है, अगर हम अगले feature की बात करते हो, तो वो निकल के आता है call settings में, तो अगर आप अपनी call settings में जाते हैं, आप आपको एक incoming call settings का option मिल जाता है, तो इसके उपर भी आप tap कर दीजिए, तो यहाँ पर tap कर देता हूँ, tap करने बाद को यहाँ पर बहुत सारे option देखने के हो, मिल जाते है, जैसे कि flash, when, ring, इसको own कर लेते हैं, तो आपका पीछे का backlight होती है, अगर कोई से call आता है, तो वो automatically blink करने लग जाएगे, जिस तरह से आपने iOS device में देखा होगा, वो इस तरह से similar इसमें blink करने लग जाएगे, इसमें आपको third party app डाउलोड करने के ज़रूरत नहीं है, वो third party app वैसा भी बहुत घटिया होता है, वो आपकी mobile को कहीं नक्सानी पहुंचाते है, तो उनको डाउल emergency call आजाता है, या फिर emergency नहीं बोला जाए, या फिर किसका भी ऐसे दोस्का call आया रात को disrupt करने के लिए, तो क्या होता हम एकदम चौंक जाते है, किसका call आगया, किसका call आगया, तो वो दिक्कत हो आती है, तो इसमें क्या होगा, क्या को जो volume होता है, जो आपकी ringtone बसती है उसके जो speed होती हो, दिरे-दिरे बढ़े ही, मतलब पहले थोड़ा slow बजेगा, फिर थोड़ा तेज होगा, फिर थोड़ा तेज होगा, इससे आपको ऐसे लगएगा नहीं कि हाँए, किसका call आ रहा है, आपको बड़े राम से उटना पर देख सकते हैं, आपको किसका call आ आ आपको यहां पर बहुत सारे sound लेखने को मिल जाते हैं, मजाक निकरता हूं मिन रोज डेली जब भी मैं जोगिंग करने जाता हूं तब मुझे sound सुनता हूं, और बहुत अच्छे sound होते हैं, अगर आपनी हच्छे quality यहाच्छे quality earphone है, तो earphone लगाईए अपनी कानों में, औ यज अगर आपको अब लिए पही घुनि देना चालते हैं, आपको बाहर के साउंड या फिर फोरेस्ट के साउंड या फिर नाइट का साउंड वो सुनना बहुत ही अच्छा लगता है, वो सुन नहीं पातें शीची में रहते हुए, लेकिन सिंपल सा और सेदा सेलाज यहां यहां पर बहुत सारे option दिये हुए रहते हैं आप बड़े अराम से सुन सकते हैं जाकि यह मैं forest का sound चलाता हूं यहां पर और यह हमार सामने summer night का option आ जाता है उसके लब यहां पर beach का option भी निकल गए आ जाता है तो यहां पर बारिश का देन कहीं पर अगर आग जल रही हो तो उसका अभी सरदय और टाइम आ रहा तो इसका sound भी आफ सुन सकते हैं और बड़े अराम से आनन ले सकते हैं और टाइमर भी चला सकते हैं तो यह एक option आमार सामने के आ जाता है अगले फिचर की बात कर तो अगले फिचर आता है तो अगर आप हो सकते हैं वाल प्रेवरेट हमें तो देहन नहीं पेड़्या नहीं महीं मिलता है तो हो सकता है बुद्सक्राइब के बीडियी टेस्टिंग कर जाए और आपको इसका अब्रेट देखने को मिल जाए इसमें फाइदा कि अने वाल अगर आपके एलेज में कोई इसी वीडियो होती है जो अपने वॉल पेपर लगाना चाहते हैं कोई भी वीडियो तो आप लगा सकते हैं स्वाइक हैं हों अगले पीचर निकले काता है में अपने में स्टनी कर एक और स्प्रिक कर ऑक एक Equipe करके और इसका hen रूपच्ई कर सकते हैं यहां देखिए अगर यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर यहां पर यहां से रीट कर सकते हैं बात करेते हैं त Aye को अपकर swoim up करते हैं तो आपको निचे सएक search bar निकल के आ जाती है अगर आप स्क्रेटा की प्राइए तो सब्सक्रा सकते हैं एक लाओर समी यह पर दोना जरूरी भी मेरे थाब से लेकिन इसको अगर हम कस्टमाइज कर सकते हैं किसी Chrome ब्राउजर के उपर ऐसे अरह लग तो और भी मज़ा आ जाता देना अगला फीचर यह वाद के तो अगला फीचर होम इसक्रीन के उपर आ जाता है अगर आप होम इसक्रीन के उपर प्र तो वह दिक्कत हमार समय के आ जाती है लेकिन अगर होम इसक्रीन लियाओट के उपर आप टैप कर देते हैं तो कोई किसी बच्च किसी बितर है का आद भी इसको हिला नहीं पायागा यह जाएगा होम इसक्रीन लियाओट लॉग्ड मतलब इसको हिना नहीं सकते हो आप तो और को मुव नहीं कर सकता और कोई यहां पर पर इसको मूव भी नहीं कर सकता तो यह option में और समय बहुत ही बहाथर निगल आ जाता है तो इसको आप default यहाँ ब्देश कर सकते हैं तो यह भी बड़ा हमार समय आप में किस से support मिले है जिस app में आपको मिल रहा है जो बताने वाला हूं उससे अधिक तर एपस में आपको split screen का support दिखने को मिल जायागा उसके लिए आपको करना कि आपनी सबसे बिल जाना about phone में about phone में जाने वाद आपको जाना है MIUI वर्जन के उपर 10 टैप करना है देन आप साथ पार्ट बार टैप करेंगे तो उसके आप developer बन जाएंगे तो आपको वापस बैक आने के बाद आपको जाना है additional settings में additional settings में आज आएंगे तो आपको develop option का एक option मिल जाएगा इसको पर आप टैप कर दीजिए टैप करने के बाद आपको सबसे last में चले जाना last में चले जाएंगे तो आप आपको option मिल जाता है फ्रोज activity भी रिसाइबल तो इसको आप इनेबल कर दीजिए इनेबल कर दीजिए आपके साथ इसको इनेबल करने से फायदा यह होता है कि आपको सारे apps जो है अब तो आप यहां पर तीन डोड देख पा है और क्या फूल गया भईया तो आप वोल्यूम की दभाते तो आप 3 डोड को option मिल जाता है इसको आप टैप कर दीजिए टैप करने बाद आपको D&D को मिल जाता है तो D&D को आप कर दीजिए और अपने इसाप साइब चूज कर silent भी कर सकते हैं यहां पर सारे option आपको देखने को मिल जाते हैं और silent में आपको sound अलग लगता है कि देखने को मिल जाते हैं जो कि एक बहतर बात है उसके अलाबे आपको कई अलग लग sounds दिये गया जैसे charging की टाइम अलग sound दिया गया है हलाएकि इस्टेबल वरजन के मुझे इतका पता नहीं मैंने सुना नहीं है बट वीटर वरजन में तो अलग लगता कि आपको sound देखने को मिल जाते हैं जो कि एक अच्छी बात है तो यार बस अभी इतना ही करते ह इसने फीचर्स दूनने पड़ते हैं आपको बताऊंगा क्या कुछ अलग लग लग फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं अपडेट के साथ तक हमारी चैनल के उपर बने रही है तो फिलारे इस वीडियो में तो लाइक करना ना बोले इस वीडियो को लाइक का एम रख हम 230 लाइक तो आप बढ़े रांसे कर दोगे इतना तो मुझे जरूर से विश्वास है है तो 230 लाइक कम्प्लिट सेर्वर कर दीजेगा तो फिलाले या इस वीडियो में पहले देदा वीडियो को शेर करना ना बोले वर्जनों को सब्स्क्राइक परना तो बिलकुल बिना बोले तो मैं बिलता हम कोगे लिए एक्साइटिंग विडियों तो दगली जय हिन वन्ने वात्रव